Surya Kumar Yadav के हवाले से कहा जाता है कि बड़े डिस्ट्रक्टिव प्लेयर हैं, लेकिन आपके अगेंस्ट जब हमने उनको खेलते हुए देखा तो काफ़ी स्ट्रगल कर रहे थे। तो ऐसे प्लेयर्स के अगेंस्ट आप क्या फार्मूला बना के जाते हैं?
अपनी अपनी जगह सब सब अच्छे हैं, सब डेंजरस है।
इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के स्टार फास्ट बॉलर जो कि करंटली पाकिस्तान के पेस अटैक को लीड कर रहे हैं और जहां भी जा रहे हैं बड़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दे रहे हैं। नसीम, इस वक्त शाहीन शाह अफरीदी को रेट किया जाता है हाईली और पाकिस्तान का नाम वो दुनिया भर में रोशन कर रहे हैं, आईसीसी की रैंकिंग्स में भी टॉप रहते हैं। अब माशाल्लाह से जिस तरीके से आपने पाकिस्तान अंडर नाइनटीन खेला, फिर क्वेटा ग्लेडिएटर्स खेला, पीएसएल खेला, अब आप भी पाकिस्तान टीम का एक मुस्तकिल हिस्सा हैं, तो आप अपने आप को कहाँ रेट करते हैं एज अ फास्ट बॉलर?
देखिए, ऐसे आपने रेट की बात की है, आ, वो मैं यही कहूँगा कि आ, मुझे पता है कि मुझे कितनी मेहनत करनी चाहिए और अपनी बॉलिंग को कितनी इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है और कितनी मैं रोज़ाना नई नई चीज़ें सीखता हूँ, रोज़ाना कोशिश करता हूँ कि आ, कुछ अच्छा करने की और अपने परफॉर्मेंस को मज़ीद बेहतर करने की और बाकी रेट करना है तो वो आ, मैं इन चीज़ पे नहीं वो रहता, अपनी परफॉर्मेंस करता हूँ और बाकी अल्लाह पे छोड़ता हूँ कि अल्लाह ने कहाँ पे रेट करना है वो अल्लाह के हाथ में। बाकी ये है कि मैं अपनी परफॉर्मेंस को मज़ीद कोशिश करता हूँ कि बेहतर करूँ।
दुनिया भर में आपने बड़े बड़े बैट्समैनों को बॉलिंग की है, बहुत सारे बैट्समैनों के हवाले से कहा जाता है, सूर्या कुमार यादव के हवाले से कहा जाता है कि बड़े डिस्ट्रक्टिव प्लेयर हैं, लेकिन आपके अगेंस्ट जब हमने उनको खेलते हुए देखा तो काफ़ी स्ट्रगल कर रहे थे। तो ऐसे प्लेयर्स के अगेंस्ट आप क्या फार्मूला बना के जाते हैं?
सिंपल है, जैसे मैंने बात की कि देखा जाता है अक्सर हर जगह पे कि बैट्समैन की क्या वीकनेस है और मेरा इस चीज़ पे बिलीव होता है कि मैं अपने स्ट्रेंथ पे रहता हूँ। अगर जो चीज़ मेरी स्ट्रेंथ है मैं उससे बॉलिंग करता हूँ और मेरी कोशिश होती है कि बैट्समैन को आ, कम जहन में डालूँ कि मुझे कौन खेल रहा है। बस मुझे ये फोकस होता है कि मुझे जो बॉलिंग करनी है, जो मेरा स्ट्रेंथ है मैंने उस पर बॉलिंग करनी है और जो भी बैट्समैन है उसको अपने टफ़ बॉलिंग करनी है जो जो मेरी स्ट्रेंथ है।
अच्छा, naseem shah के कैरियर में पाकिस्तान सुपर लीग का कितना हाथ है? जिस फ्रेंचाइज से आप खेलें उससे आपको कितना एक्सपोजर मिला, कितना कुछ सीखने का मिला?
देखिए, बिल्कुल पाकिस्तान सुपर लीग बड़ा लीग है, नो डाउट पूरे दुनिया में अब देखा जाए टॉप लीग्स में आते हैं और प्रेशर सिचुएशन में आप क्रिकेट खेलते हो, टॉप क्लास के प्लेयर्स होते हैं, तो ऑब्वियसली आपको एज अ प्लेयर आपको हेल्प करते हैं कैरियर में कि जिस प्रेशर में आप यहाँ पे खेलते हो तो इंटरनेशनल क्रिकेट में भी आपको हेल्प करते हैं। तो I think PSL का जितने भी प्लेयर्स खेलते हैं उनके लिए उनके कैरियर में बड़ा हेल्प करते हैं सब प्लेयर्स को, क्योंकि प्रेशर मैचेस जितने आप खेलते हो कंपटीशन बड़ी टफ होती है, तो आप जितने ये इस तरह की कंपटीशन में खेलते हो तो आपको आसानी होती है।
अच्छा, एक सवाल, नया बॉल आप करते हैं, सामने वाली टीम में अक्सर आपका फ़खर ज़मान से भी सामना होता है, शर्जील खान से भी सामना होता है, क्या समझते हैं कौन ज़्यादा डेंजरस है, किसको बॉलिंग करते हुए ज़्यादा मुश्किल होती है?
देखिए, अपनी अपनी जगह सब सब अच्छे हैं, सब डेंजरस है, लेकिन एज अ फास्ट बॉलर मुझे आ, अपना होता है कि मुझे अच्छी जगह पे बॉलिंग करनी है और क्योंकि आप जिस तरह बैट्समैन को आप देखते हो तो आ, हर बैट्समैन अपनी जगह अच्छा खेलता है, ठीक है। अगर आप उसको गलत जगह पे बॉलिंग करते हो तो आपको आसानी से हिट करेंगे। तो मेरा नहीं ख्याल ऐसा कोई भी बैट्समैन है जिसको आप इज़ी ले लेते हो। नो डाउट अच्छे बैट्समैन होते हैं जो क्वालिटी बैट्समैन होते हैं, लेकिन आपको एज अ बॉलर आपको अपनी अच्छी जगह पे अपनी अच्छी एरियाज़ पे बॉलिंग करनी होती है। नया बॉल हो या पुराना बॉल हो तो आपको आ, वही आपको हेल्प करता है। एज अ एज अ प्लेयर और एज अ फास्ट बॉलर आपकी टीम में आप तब समझते हो जब आप ज़्यादा क्रिकेट खेलते हो तो आपको थोड़ी बहुत चीज़ें समझ आ जाती है। और यंगस्टर के लिए यही है कि आप जितना उसको सपोर्ट करते हो एज एज अ कैप्टन, आप जितना उसको सपोर्ट करते हो, जितना आप काम रिलैक्स रहते हो तो आ, वो हर कप्तान की अपनी अपनी नेचुरल स्टाइल होती है और you know अपने स्टाइल से वो कर रहे होते हैं। लेकिन एज अ प्लेयर आपका ये काम है कि आपने जो प्लेन आपको दे रहे होते हैं आपने उसको अच्छी तरह फॉलो करना और अपनी you know अपने एक प्लेन के साथ बॉलिंग करना।
उमर गुल एक एक इतने अच्छे फास्ट बॉलर कोच वो आपके साथ मौजूद हैं। ओवरऑल मैनेजमेंट कैसे देख रहे हैं सीज़न आप?
बिल्कुल, आई थिंक बॉलिंग का अगर देखा जाए गुली भाई बहुत एक्सपीरियंस है और बहुत uh, उन्होंने पाकिस्तान के लिए uh, खेला और बड़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंसेस दी है। वाइट बॉल स्पेशलिस्ट, उनको काफ़ी चीज़ों का पता है और बॉलिंग में उन उनको डिस्कस करते हैं जितने भी फास्ट बॉलर है तो उनसे हेल्प मिलती है और स्पेशली डेथ बॉलिंग में उनसे डिस्कस करते हैं। तो आई थिंक सारे अपनी जगह पे देखे तो बैटिंग कोच, फील्डिंग कोच सारे अपनी जगह पे अपने अपने प्लेयर्स के साथ काम कर रहे हैं।